जैसा कि हम सभी को पता है कि कागज के नोट जल्दी फट जाते हैं और इसके अलावा कागज के नोटों को आसानी से नकली भी बनाया जा सकता है। इसी कारण भारतीय रिजर्व बैंक ने प्रयोग के तौर पर भारत में plastic के नोट चलाने का फैसला लिया है। कागज के नोट जल्दी फटने के कारण भारतीय रिजर्व बैंक हर साल करीब दो लाख करोड़ रुपए के गंदे या कटे फटे नोट बदलता है। वर्ष दो हज़ार बारह तेरह में भारतीय रिजर्व बैंक ने विभिन्न मूल्यों के सोलह दशमलव पाँच अरब नोटों को छापने पर दो हज़ार तीन सौ छिहत्तर करोड़ रुपए खर्च किए थे। भारतीय रिजर्व बैंक ने दो हज़ार चौदह से देश के पांच शहरों कोची, मैसूर, जयपुर, शिमला और भुवनेश्वर में प्रयोग के तौर पर दस रुपए के plastic के नोट चलाने का फैसला लिया है। भारतीय रिजर्व बैंक शुरुआत में दस रुपए मूल्य के लगभग एक अरब नोट छापेगी। plastic note के छापने की शुरुआत ऑस्ट्रेलिया में उन्नीस सौ अट्ठासी में हुई थी। plastic note विकसित करने का श्रेय Reserve Bank of Australia, Melbourne University और राष्ट्रमंडल वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान संगठन को जाता है। ऑस्ट्रेलिया के बाद plastic के notes Canada, Israel, New Zealand, Fiji, Papua New Guinea, Vietnam, Romania, Mauritius और ब्रुनेई जैसे देशों में चलन में आए हैं। पिछले पांच वर्षों के दौरान दुनिया के करीब तीस देशों ने plastic के नोटों को अपनाया है। भारत में रिजर्व बैंक plastic के नोटों को बनाने के लिए वर्ष दो हज़ार दस से काम कर रहा है। कागज के बने नोट लगभग दो साल तक ही चलते हैं, जबकि plastic से बने नोट करीब पाँच साल चलते हैं। plastic नोटों को पॉलीमर नोट के नाम से भी पुकारा जाता है। plastic नोटों के सुरक्षा उपायों की नकल नहीं की जा सकती। ट्रांसपेरेंट विंडो, वाटरमार्क का निशान और सुरक्षा धागे की नकल आसान नहीं होगी। कागज के नकली नोट छापने के लिए पेपर प्रिंटिंग आसान होती है, जबकि plastic पर प्रिंटिंग आसान नहीं होती। plastic के नोट कागज के नोटों की तुलना में काफी साफ सुथरे होते हैं। plastic के नोटों का वजन कागज वाले नोटों की तुलना में कम होता है। इस कारण इनको एक जगह से दूसरी जगह ले जाना भी आसान होता है। plastic के नोट ज्यादा समय तक चलते हैं। इस कारण ये ग्लोबल वार्मिंग में बत्तीस प्रतिशत तक की कमी ला सकते हैं। कागज के पुराने नोटों को नष्ट करने के लिए जलाना पड़ता है, जिससे धुआं निकलता है, जबकि plastic वाले नोटों को रिसाइकिल कर plastic की दूसरी चीजें बनाई जा सकती हैं।
कागज के पुराने नोटों पर कई खतरनाक बैक्टीरिया चिपक जाते हैं, जिससे बीमारी फैलने का खतरा रहता है, जबकि plastic के नोटों को धोया जा सकता है। यदि plastic के नोट गलती से धुल भी जाते हैं तो फटने से बच जाते हैं। इस प्रकार हमने देखा कि plastic के नोटों के चलन से अर्थव्यवस्था में एक तरफ जहां नकली नोटों का प्रभाव घटेगा, वहीं दूसरी ओर नोटों की छपाई पर होने वाला सालाना खर्च भी कम होगा।